हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल cheekupeeku लाइफ में। और आइए जानते हैं कि आज के इस video में क्या होने वाला है। तो दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ कि khargosh ko nahlaएं या नहीं। जी हाँ दोस्तों, बहुत लोगों का क्वेश्चन होता है कि अपने rabbits को नहलाना चाहिए कि नहीं। और मुझे भी आ, मुझे भी जब मेरे बच्चे आए थे मेरे पास, मेरे cheekupeeku, तो मुझे भी थोड़ी टेंशन होती थी कि पता नहीं इनको नहलाएँ नहीं नहलाएँ। माइंड में बहुत सारे सवाल आते थे। तो उस टाइम मैं भी समझ नहीं आ रहा था कि किससे पूछूँ। तो मैंने भी बहुत लोगों से पूछा था कि अपने rabbits को नहलाना चाहिए कि नहीं नहलाना चाहिए। और आज सेम वही चीज़ें लोग मुझसे पूछते हैं। एक्चुअली क्या हुआ कि आ, मैंने एक शॉर्ट्स में अपने बच्चों को नहलाए हुए की एक छोटी सी video डाली थी। तो बहुत लोगों का कमेंट्स आ रहा था कि अरे rabbits को नहीं नहलाना चाहिए, ये तो बहुत गलत बात है, इनकी मौत हो जाती है। और उसका रीज़न ये बताते हैं कि khargosh जो है काफ़ी कमज़ोर दिल का होता है, तो इसलिए उसको नहीं नहलाना चाहिए ताकि वो डर जाता है और शौक में चला जाता है। तो दोस्तों, जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, जो मैंने देखा है, ये बिल्कुल सही बात है कि khargosh जो है वो काफ़ी कमज़ोर दिल का जानवर होता है और वो हर छोटी-छोटी बात पे डर जाता है। तो दोस्तों, जब उसको किसी तरह का टॉर्चर किया जाए तो वो बिल्कुल शॉक में चला जाएगा और उसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। तो दोस्तों, कभी भी rabbit को ज़बरदस्ती नहीं नहलाना चाहिए। इनफैक्ट मैं ये कहूँगी कि आप न नहलाएं तो उन्हें बेहतर है, क्योंकि मोस्टली लोगों को नहीं पता होता है कि उन्हें कब, कैसे और कितने दिन में किस प्रकार से मतलब उनको ट्रीट करें या नहलाएं। तो दोस्तों, मैं आपको वो सारी चीज़ें बताऊंगी इस video में कि मैंने क्यों नहलाया था और कब और कैसे उनको नहलाती हूँ। तो दोस्तों, एक और चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि बहुत सारे लोग जो होते हैं उनके नहलाने के पीछे जो रीज़न होता है, देखिए दोस्तों, कुछ लोगों का तो रीज़न ये होता है कि बच्चों का हाइजीन मेंटेन करना पड़ता है, लाइक कि कैसे वो, क्योंकि हमारे घर में रहते हैं तो हमारे बेड पे हमारे साथ रहते हैं अगर वो, तो उन्हें कैसे रखें कि हमें कोई बीमारी ना हो उनसे या उनको भी कोई बीमारी ना हो। तो मे-, मेन रूप से हाइजीन मेंटेन करने के लिए बहुत सारे लोगों के मन में आता होगा कि हम उनको नहलाएं कि नहीं नहलाएं। बट दोस्तों, मैंने और भी रीज़न देखे हैं जिसकी वजह से लोग उनको नहलाना चाहते हैं। तो दोस्तों, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो अपने कंटेंट के लिए ऐसे इस्तेमाल करते हैं कि कुछ लोग को ये फ़र्क ना पड़े कि बच्चा मरे या जिए, बस उनको एक video चाहिए होता है, उस पर लाइक और कमेंट्स चाहिए होता है, तो इस वजह से वो लोग नहला देते हैं और ज़बरदस्ती नहलाते हैं, उनको टॉर्चर करते हैं। तो ये बहुत ही गलत बात होती है। प्लीज़ ऐसा ना करें उनके साथ, क्योंकि उनके अंदर भी जान है।
दोस्तों, मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जब rabbits को नहलाते हैं तो उसको टब में डाल देते हैं या डायरेक्ट टोटी के नीचे उस उनको डाल देते हैं। तो ये बहुत ही गलत होती है। बच्चे के नाक और कान में पानी जाने से उनकी मौत हो सकती है या फिर अगर वो शौक में चले गए डर की वजह से तो भी उनकी मौत हो जाती है। तो प्लीज़ ऐसा ना करें इनके साथ में, क्योंकि आपने इन्हें पाला है, इनसे आपका लगाव होगा तो आप कैसे सह सकते हैं उनकी मौत को। तो मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ अगर आपको जानकारी नहीं है तो इस तरह से मत कीजिए। और दोस्तों, अगर आप नहलाते भी हैं तो इन्हें बहुत ही कम टाइम रखें नहलाने का, और कोशिश करें कि आपका बच्चा अगर पानी से डरता है तो उन्हें ना नहलाएं। और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि मैंने अपने cheekupeeku को क्यों नहलाया था और कैसे नहलाती हूँ। तो दोस्तों, मैं सिर्फ हाइजीन मेंटेन करने के लिए नहलाती हूँ और वो भी मैं रेगुलर इन्हें नहीं नहलाती, इन्हें महीने डेढ़ महीने या कभी-कभी दो महीने में भी नहलाती हूँ, और वो भी सिर्फ गर्मियों के मौसम में। ठंडियों में तो मैं इन्हें बिल्कुल भी नहीं नहलाती, ठंडियों के तीन चार महीने बिल्कुल नहीं नहलाती। गर्मियों और बरसात में मैं इन्हें डेढ़ महीने एक महीने में ऐसी तरह से नहलाती हूँ, और वो भी बहुत कम टाइम रखती हूँ इनका, लाइक एक मिनट से भी कम टाइम में इनको फटाफट नहला के पानी से बाहर कर देती हूँ और तुरंत तौलियाँ लपेट देती हूँ ताकि इनका पानी जो होता है इनके बाल से सूख जाए जल्दी से, क्योंकि जब इनके बाल चिपकते हैं ना तो थोड़ी ये परेशान होते हैं। और कभी भी इनको बहुत ज़्यादा रगड़ के मत नहलाएं। दोस्तों, मेरे पास इनका video था नहीं मेरे पास, तो मैं एक दूसरे की video शेयर करती हूँ। ये cheekupeeku की कज़िन है और देख सकते हैं ये कितने प्यार से नहा रही है। ये शौक में नहीं है, ये आराम से खुद नहाती है। तो इसी तरह मेरे cheekupeeku भी नहाते हैं, तो इस वजह से हम उनको नहलाने में इतना डर नहीं लगता और आराम से नहला लेते हैं। हमें आ, मतलब इस चीज़ का काफ़ी सुकून होता है कि बच्चों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो शौक में नहीं जाएंगे। तो ये इस वजह से हम नहलाते हैं, ऐसा नहीं है कि उन्हें हम टॉर्चर करते हैं या शौक देते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ कभी किसी की देखा देखी मत करना, और आपके बच्चे जैसे हों उनके साथ वैसे ट्रीट कीजिए। अगर वो डरते हों तो उन्हें कभी मत नहलाइए। अगर वो आपके साथ कंफर्टेबल हो और पानी से नहीं डरते हों तो आप उन्हें नहला सकते हैं। और दोस्तों एक और बात मैं कहना चाहूँगी कि आपको अगर हाइजीन मेंटेन करना हो तो उसके लिए बहुत सारे आ, मतलब चीज़ें होती हैं जो आप कर सकते हैं उनके साथ में। लाइक ड्राई बाथ भी होता है, तो वो मुझे एक्चुअली पता नहीं था और मैंने कभी यूज़ भी नहीं किया है, बट मुझे पता चला तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये कुछ प्रोडक्ट्स होते हैं जो अमेज़ोन पे मिलते हैं, तो इनसे आप ड्राई बाथ करा सकते हैं अपने rabbits को। बट मुझे इसका एक्सपीरियंस नहीं है, ये सिर्फ मैंने आपके नॉलेज के लिए डाल दिया कि इस तरह की चीज़ें भी होती हैं। और मुझे कोई ऐड नहीं मिला है, सो प्लीज़ ऐसा मत समझना कि ये मैं ऐड कर रही हूँ। ये आप अगर यूज़ भी करना है आप लोग को तो आप किसी से सलाह ले लीजिए जिन्होंने ये यूज़ किया हो, या किसी वेट से सलाह ले सकते हैं कि इनका हाइजीन कैसे मेंटेन करें। दोस्तों, मुझे इस video को बहुत लंबा नहीं खींचना है, बस एक छोटी सी चीज़ और मुझे बतानी है इसमें कि जब भी आप अपने बच्चे को नहलाते हैं और उसके उसके बाद आप जब टॉवेल लपेटते हैं तो सबसे पहले उनके नाक और कान का पानी सुखाइए, क्योंकि उससे वो आराम से सांस ले पाएँ और कंफर्टेबल हो जाएँ। जब वो कंफर्टेबल हो जाते हैं तो फिर सारी टेंशन ख़त्म हो जाती है। थोड़ी देर बाद उनको छोड़ देंगे, वो खुद ब खुद सुखा लेते हैं। और कभी भी उनको कूलर या पंखे के सामने नहलाने के बाद नहीं रखें या ना धूप में रखें। तो दोस्तों, मैं फिर से आपसे एक बार और रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि कभी भी अपने बच्चों के साथ किसी प्रकार का टॉर्चर ना करें। तो दोस्तों, आज के इस टॉपिक पे मैंने ये ये video इसलिए ही बनाई है ताकि आपको सही जानकारी हो, क्योंकि दोस्तों मैंने इस पे किसी और की कही गई बातें मैंने नहीं बोली है। मैंने जो मेरा एक्चुअल एक्सपीरियंस है वही मैंने आपके साथ शेयर किया है। अब वो सही हो गलत हो वो आप निर्णय देंगे। तो दोस्तों आ, मेरा video आपको कैसा लगा ये कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और पसंद आए video तो video को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये जानकारी हो, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।